दोस्तों Honor 8C और Huawei Y7 Prime 2019 ये दोनों स्मार्टफून पाकिस्तानी मार्किट्स के अंदर लांच हो चुके हैं और अगर आपके माइड में कोई confusion है कि इन दोनों स्मार्टफून में से कौन सा फून बाई करना आप दोस्तों के लिए ज्यादा बेस्ट रहेगा लेकिन उससे पहले अगर हमें चैनल पर नए है तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें और बैल आइकन को लाजमी पैस करें ताके मेरी हैवनी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ आपका होस्त बब्लूला हुरी इसका विरिंट है चार जीबी जाए वहां पर एक्स्क्लूसिफ है आप ज जो मेरी इंडिया दोस्ता है में कि नहीं आये था अब 2019 वाला आएगा कि नहीं आएगा अगर कोई इंडियन दोस मेरी वीडियो देख रहा है तो मुझे comment section में बताओ यार क्या Y7 Prime 2018 और 2019 ये दोनों वी रेट्स आ चुके हैं इंडिया में कि अभी नहीं आये मुझे इंडियन दोस मेरी comment section में ज़रूर बत करें तो Honor 8C की जो build है वो है polycarbonate back side पे आपको matte finish देखने को मिलती है और अगर display size की बात करें तो 6.26 inch का display है top side के ओपर एक notch देखने को मिलती है और इसका जो resolution है वो HD plus आपको देखने को मिलेगा Huawei Y7 Prime 2019 की बात करें तो यहां पे भी आपको polycarbonate की construction देखने को मिलती है glossy finish देखने को मिलती है काफी चमक दमक देखने को मिलती है back side के ओपर और इसका display size है वो 6.26 inch का है display का resolution है वो HD plus है और top side के ओपर आपको एक dew drop notch देखने को मिलती है और अगर overall देखें तो display में और resolution में को definite इसमें कोई दो और आई नहीं है कम है लेकिन आजकल की date के अदर आप देखते हैं तो कोई भी जो device नहीं आ रही है मासवाई Xiaomi के एक दो devices के कोई भी device आपको full HD resolution प्रवाइब नहीं करती 25,000 पे से 26,000 पे की range के अदर और इन दो devices के जो पिछले साल के variant थे 7C और Y7 2018 वाला जो variant है अगर वो HD plus resolution से काफी उपर जा सकते हैं काफी अच्छी business generate कर सकते हैं brands के लिए तो इन में फिर क्या issue है इतनी pricing के अंदर HD plus resolution से भी बहुत अच्छे से काम चल जाएगा और बाकी थोड़ा वो तो compromise आपको कहीना कहीं पर करना पड़ेगा तो HD plus resolution है थोड़ा सा आपक बाकी HD plus resolution आपका अच्छे से काम चल जाएगा इतनी pricing के अंदर और उसके बाद यहां पर RAM और storage की बात करें तो Honor 8C के अंदर आपको 3GB RAM 32GB storage का combination देखने को मिलेगा और साथ में आपको dedicated SD card की slot मिलेगी जिसे आप memory को expand कर सकते हैं और 24GB के आसपास आपको free space जो है वो मिलेगी जिसे आप अपने personal use में अपना data वगएरा store कर सकते हैं वावे Y7 Prime 2019 के बात करें तो यहां पे भी 3GB RAM 32GB storage वाला combination अवेलेबल है साथ में dedicated SD card की slot है जिसे हम memory को expand करेंगे और 24GB के आसपास यहां पे भी आपको space मिलेगी जिसे आप अपने personal use में इस्तमाल कर सकते हैं और considering the price 25,000 से लेके 26,000 की जो range है इतनी pricing के अंदर जो 3GB 32GB है यह acceptable है आपको दोनों devices के अंदर बिल्कुल same combination देखने को मिलता है थोड़ा improve हो जाता तो और ज्यादा best होता बाकि आप किसी भी device को buy करें यहां पे आपको कोई difference देखने को नहीं मिलेगा RAM और storage के मामले में और उसके बार यहां पर बात करते हैं performance की कि performance दोनों smartphone में से किसकी ज्यादा best आपको देखने को मिलेगी ओनर 8C के अंदर जो chipset लगाईगी है वो snapdragon 632 की chipset यह chipset पहला smartphone है honor 8C जिसके अंदर इस chipset को लगाया गया है snapdragon का और adreno 506 का GPU है तो आपको gaming performance भी अच्छी मिलेगी आपको overall performance भी अ तो जो Y7 Prime 2018 वाला variant था उसके अंदर snapdragon 430 की chipset थी इस साल वाले variant के अंदर improvement की गई है snapdragon 450 को लगाया गया है लेकिन यह एक पुरानी chipset है लेकिन मैं दोस्तों एक चीज़ आपको clear करता चलूँ यह पुरानी chipset ज़रूर है लेकिन बुरी chipset नहीं है आपको एक performance अची सी provide कर काफी improvements आपको देखने को मिलेगी लेकिन दोनों devices का जो GPU है वो है Adreno 506 का यानि GPU same है दोनों devices का आपको अच्छी gaming वगरा provide करेगा कोई hitting issue आपको देखने को नहीं मिलेगा दोनों sides के उपर अगर especially PUBG game की बात करें तो दोनों devices medium setting के उपर PUBG game को without any lag play कर सकती है तो दोनों devices की जो performance है Honor 8C की performance थोड़ी सी comparatively better आपको देखने को मिलेगी लेकिन जो Y7 Prime 2019 वाला variant है इसकी chipset old है लेकिन मैं फिर कहूंगा ये पुरानी chipset है लेकिन बुरी chipset नहीं है performance आपको दोनों smart phone में अच्छी मिल जाएगी और gaming performance भी overall आपको दोनों smart phone में अच्छी देखने को मिल 13MP वाला जो primary sensor है इसका aperture है F1.8 का और जो साथ में जो secondary sensor है वो एक depth sensor है bouquet blur effect के लिए और यहाँ पे अगर बात करते हैं इसके front side के उपर तो 8MP का selfie shooter आपको देखने को मिलेगा Honor 8C में back side पे भी LED flash है front side के उपर भी आपको एक soft LED flash देखने को मिलेगी Honor 8C के अंदर और यहाँ पे बात करते हैं Y7 Prime 2019 की इसकी back side पे भी double camera setup है 13MP प्लस 2MP जो primary lens है 13MP वाला इसका aperture है F1.8 का और साथ में जो depth sensor है 2MP वाला वो bouquet blur effect आपको provide करेगा front side के अगर बात करते हैं तो यहाँ पे improve किया गया है पिछले variant की मकाबले में 16MP वाला selfie shooter आपको देखने को मिलेगा जिसका aperture ह F2.0 का अगर overall देखें तो cameras दोनों smartphone के जहाँ हैं वो price को justify करते हैं लेकिन for selfie lovers आपके लिए फिर option है Y7 Prime 2019 बिकोज इसके अदर camera जो है front वो है 16MP वाला बाकी Honor 8C के जो cameras हैं यह भी बुरे नहीं है back side को उपर दोनों smartphone में जो primary lens का aperture है F1.8 का आपको low light के अदर एक अच्छी photography experience provide करेगा दोनों smartphone full HD plus resolution की video को record कर सकते हैं अपनी back camera से तो overall दोनों smartphone के camera की जो performance है price tag को justify करती है आपको अच्छी जी performance देखने को मिलेगी लेकिन अगर आप selfie lover है आप अपनी selfies वगहरा चाहते हैं कि काफी अच्छी आएं तो फिर मैं आपको recommend करूँगा कि आप जा सकते हैं Y7 Prime 2019 के साथ लेकिन overall दोनों smartphone की जो camera performance है आपको अच्छी देखने को मिलेगी और उसके बाद बात करते हैं इन दोनों smartphone के अंदर batteries की Honor 8C के अंदर भी आपको 4000 mAh की battery देखने को मिलेगी Huawei Y7 Prime 2019 में भी आपको 4000 mAh की battery देखने को मिलेगी batteries को पिछले variants के मकाबले में 2018 के variants के मकाबल किया गया है जो एक plus point है donor devices का दोनों साइट के उपर आपको fast charging बिलकुल भी देखने को नहीं मिलेगी micro USB ports हैं दोनों साइट के उपर तो जाहरा आप 25 से 26 आपे की price के अंदर आप type C तो expect नहीं कर सकते micro USB ही मिलनी है और fast charging को आपको इसके अंदर नहीं मिलनी उसके बाद अग आपको जो donor devices हैं दो दिन का battery backup आराम से provide कर देंगी और जो companies अपने जो ads हैं जो जो भी है उसके अंदर claim भी करती हैं और बाकी अगर आपका heavy usage है थोड़ी gaming भी कर लेते हैं तो फिर ये डेर दिन का battery backup आपको आराम से provide कर देगी और जो snapdragon के processor हैं वो काफी well optimized है और काफी energy efficient ह देखने को मिल जाएगी तो batteries में यहाँ पर कोई difference नहीं है batteries यहाँ पर same है और आप दोनों devices के साथ जा सकते हैं battery के मामले में और उसके बाद अगर यहाँ पर OS की बात करें तो दोनों devices out of the box Android Oreo 1.1 के उपर आएंगी और Emotion UI 1.2 के उपर run करेंगी दोनों devices कोई difference यहाँ पर आ 2019 है अगर Android पाई आ जाता किसी device के उपर तो वो और एक plus point हो सकता था लेकिन Android Oreo है और Emotion UI है आपको एक अच्छा सा user experience भी देखने को मिलेगा दोनों साइट के उपर तो दोस्तों अगर overall बात करें तो दोनों जो स्मार्टफून हैं अपनी price को justify करते हैं value for money devices हैं अपनी अपन 500 के उपर आपको एक value provide करेंगे आपके पैसे की आपको value मिलेगी और अच्छी performance भी देखने को मिलेगी overall अगर देखें HD plus जो resolution है दोनों साइड के उपर वो definite है लो जरूर है लेकिन आजकल की जो trend चल रहे हैं market में HD plus से उपर आपको कोई भी device provide नहीं करी कोई भी company provide नहीं कर justify करता है आपको naked eye से बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा इसके pixels का आपको अच्छे से pixels वगएरा देखने को मिलेंगे तो परिशान नहीं होना थोड़ा बहुत आप compromise भी करना सीखें आपको यहाँ पर थोड़ा बहुत compromise अगर करना पड़ता है तो आप बिल्कुल कर सकते हैं अगर दोसों आप selfie lover हैं तो फिर आपको Y7 के साथ जाना चाहिए वावे के fan है पिछले साल 2018 में Y7 2018 को buy किया था जो काफी बीका पाकिस्तान में काफी अच्छा business generate किया उसने वावे के लिए तो फिर आप definitely Y7 के साथ जा सकते हैं 26-26-500 के उपर 8CE को buy करने के लिए अगर आप थोड़ा बहुत front camera को लेकर यहाँ पर compromise करना पड़ेगा लेकिन बुरी performance आपको देखने को नहीं मिलेगी on a rate C के अंदर भी तो overall दोनों devices value for money हैं आपको अच्छे features के साथ आपके पैसे की value भी इन दोनों devices के अंदर देखने को मिलेंगी तो यह वीडियो यही तकती दोस्त अपना अपने चाहने वालों का बहुत ज़रे क्याल रखेगा बबलू लहरी को दीजिये अजाज़त अल्लाहफेज